Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं आ गई हूँ फिर से एक न्यू रीडिंग के साथ। गाइस कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सभी अच्छे हैं, खुश हैं और अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे हैं। आज मैं आप सभी के लिए रीडिंग करने वाली हूँ। रीडिंग का टॉपिक है, क्या आप अपनी लाइफ में ठीक तरह से मैनिफेस्ट कर रहे हैं या नहीं? क्योंकि लास्ट रीडिंग में कुछ ना कुछ इस तरह से आया था कि आप लोग बहुत ही लो फील कर रहे हो और <clears throat> challenge बहुत ज़्यादा आ रहे हैं आपकी लाइफ में। तो आज मैं इसीलिए ये रीडिंग कर रही हूँ ताकि आपको एक क्लियरिटी मिले और आपको पता चले कि आप अपनी लाइफ में ठीक तरह से मैनिफेस्ट कर रहे हो या नहीं। जो भी आपकी इच्छाएँ हैं, आपके सपने हैं, आपकी ड्रीम जॉब है, आपका रिलेशनशिप है, जो भी आप मैनिफेस्ट कर रहे हो, क्या उसमें आप ठीक रास्ते पर आगे बढ़ रहे हो या नहीं बढ़ रहे हो, ठीक है? तो मैं आज आपको कुछ guidance प्रोवाइड करने की कोशिश करूँगी, एंजल आंसर्स लूँगी, एंजल एडवाइस लूँगी आपके लिए। एंजल्स आपको क्या guidance क्या एडवाइस देंगे ये भी हम पता करेंगे, ठीक है? तो गाइस रीडिंग को स्टार्ट कर रही हूँ मैं। ये timeless है रीडिंग, जब भी आपका मन करे, आपको देखना है आप ठीक से मैनिफेस्ट कर रहे हैं या नहीं, आप देखिए, ठीक है? ये रीडिंग आपको हेल्प करेगी। जनरल रीडिंग है तो कुछ बातें रेजोनेट कर सकती है, कुछ नहीं कर सकती, तो जो भी आपके साथ मैच करे उसको रखिए, बाकी को आप इग्नोर कीजिए। चलिए अभी स्टार्ट करते हैं reading. Okay, expansion, hmm, growth, dissipating and acceptance. Okay, एक कार्ड और चाहिए मुझे। गॉसिप। ओके, हम्म, बॉटम से क्रिएशन का कार्ड आया है। जी गाइस, एक्सपेंशन, एक्सपेंशन से यहाँ पर मुझे ऐसी वाइब आ रही है कि आप ना बिल्कुल भी देखो, अगर आपके ड्रीम्स हैं और आपके गोल्स हैं, आप किसी को पसंद करते हैं, तो सबसे पहले तो आपको बिलीव करना होगा कि ये चीज़ पॉसिबल हो सकती है और होगी। अपना ही माइंडसेट इतना मतलब अपने आप को इतना पावरफुल बनाना होगा, आपको इस तरह से ट्रीट करना होगा, इस तरह से मतलब बिलीव करना होगा कि आपका तो जो भी आप मैनिफेस्ट कर रहे हैं वो पूरा हो चुका है। इस फ्रीक्वेंसी में रहना पड़ेगा, आपको बहुत खुश रहना पड़ेगा, ठीक है? तब जाके आपके लिए सारी चीज़ें अलाइन हो जाएगी। अगर आप बिलीव करेंगे तो आप हर चीज़ देखेंगे भी आगे होते हुए उस चीज़ को, और खुश रहने की कोशिश कीजिए। दूसरी बात ये है कि आप शायद डरते हैं कि नए दोस्त बनाने में, ठीक है, नए लोगों को अपनी लाइफ में एंटर करने से शायद आप रोक रहे हैं। ऐसा मत करो, क्योंकि अगर आप यहाँ इस चैनल पर हैं तो आप एक स्पिरिचुअल पर्सन हैं, ठीक है, और इस हर कोई इस चैनल पर नहीं आता है, ठीक है, जो बहुत ही स्पिरिचुअल पर्सन होते हैं वही आते हैं और समझ भी आती है उनको बातें, हम क्या बोलते हैं, ठीक है, कार्ड्स क्या रिप्रेजेंट कर रहे हैं, आप लोग भी ऑब्जर्व कर पाते हो। तो अगर आप ऐसा कर रहे हैं कि आप नए लोगों को अपनी लाइफ में एंटर होने नहीं दे रहे हैं, फ्रेंड्स नहीं बना रहे हैं, घुल मिल नहीं रहे हैं लोगों के साथ, सोशलाइज नहीं हो रहे हैं, तो यहाँ पर भी आप गलत कर रहे हो। लाइक like, अगर हम एक स्पिरिचुअल गाइडेंस फॉलो कर रहे हैं और हम बहुत ज़्यादा गॉड के साथ कनेक्शन बना रहे हैं और यूनिवर्स पर बिलीव कर रहे हैं, तो डेफिनेटली वो लोग, यूनिवर्स हमारे लिए डेफिनेटली वर्क करना शुरू कर देते हैं। हमारे सोल ग्रुप से कुछ ऐसे लोग हमारे पास भेजते हैं जो हमें सपोर्ट करते हैं, मोटिवेट करते हैं। फिर वो एक फ्रेंड हो सकता है, ठीक है, वो कोई आपका रिलेटिव हो सकता है, कोई ऐसा एक पर्सन आपकी लाइफ में आ सकता है जो बहुत केयर करने लगे आपकी, ठीक है, आपको सपोर्ट करे, आपको बताए कि क्या करना है आगे, ठीक है, वो आपके सोल ग्रुप से आते हैं। तो अगर आप लोगों को एंटर ही नहीं करने दोगे, अकेले रहोगे, तो फिर प्रॉब्लम है ना, आप अच्छे से मैनिफेस्ट नहीं कर रहे हो, आप, आप खुश नहीं हो। अगर कोई इंसान खुश नहीं है तो फिर वो बिल्कुल भी ठीक तरह से मैनिफेस्ट नहीं कर सकता कभी भी। डेसिपेटिंग का मतलब है आप, आपके पास डेफिनेटली हर चीज़ है, आपको नॉलेज है, लेकिन आपके डर हैं। इस डर को ना आपको हटाना होगा। आपको डेफिनेटली फ्यूचर के लिए प्लान करना है, किस तरीके से आपको आगे बढ़ना है, किस तरीके से आप खुश रहने की आपको कोशिश करनी है। आप अपने जो आपको करना पसंद है आप वो कीजिए, जो भी चीज़ें आपको करना पसंद है आप उस चीज़ को करिए, ओके। और सोशलाइज थोड़ा होना शुरू कर दीजिए, ठीक है। आप में से बहुत सारे लोगों ने चीज़ों को एक्सेप्ट करना सीख लिया है, ठीक है, जिस तरह से चीज़ें हैं, आप I know आप खुश नहीं हैं, कहीं ना कहीं आज भी अंदर से लगता है अधूरापन, खालीपन, लेकिन टाइम सब कुछ हील कर देता है, हर चीज़ टाइम के साथ ठीक हो जाती है, ठीक है।
इसीलिए आपने एक्सेप्ट तो कर लिया है, लेकिन धीरे धीरे अब मुझे पता है जब आपने अब हर चीज़ों को एक्सेप्ट करना सीख लिया है तो आगे चलकर आपको खुशियाँ भी मिलेगी। गॉड आपके लिए कुछ इस तरह से क्रिएट करेंगे, कुछ ना कुछ जो आपकी लाइफ के लिए बहुत अच्छा होगा, ठीक है? फ़िलहाल आपको सोशलाइज होना है, फ्रेंड्स के साथ घुलना है, मिलना है, गॉसिप करनी है, ठीक है, इन अ पॉजिटिव वे, और लोगों को अपनी लाइफ में एंटर होने देना है। बिलीव करना है कि यस जो मैं चाहता हूँ या चाहती हूँ वो सच में पूरा होगा, इस तरह से आपको बिलीव करना है। रही बात आपके करियर की, तो मुझे करियर में तो ग्रोथ दिख रहा है आपके। आप डेफिनेटली अपने जो भी आप काम करते हैं ना उसमें आपको ग्रोथ मिलेगा, ऐसा मैं देख रही हूँ। फिर चाहे आप स्टडी करते हैं, आप बिजनेस करते हैं, जॉब करते हैं, जो भी आप करते हैं उसमें मैं ग्रोथ देख रही हूँ, ग्रीनरी देख रही हूँ डेफिनेटली। बॉटम द डेक से आया था क्रिएशन का कार्ड, तो देखो आपको सच में क्रिएटिव होने की ज़रूरत है। मुझे लगता है आप में से बहुत सारे लोग ना इंट्यूटिव हैं और टैरो रीडर भी हो सकते हैं। आपकी इंट्यूशन पावर बहुत स्ट्रांग हो चुकी है, बहुत ज़्यादा स्ट्रांग। और आपको ऐसी वाइब आती है कि आपको खुद ही पता होता है अब कि क्या सही है क्या गलत है। इंट्यूशंस को सुनो, वो सच में सच बताते हैं, वो गलत नहीं होता। ओके, अच्छा कर रहे हो अपनी लाइफ में, लेकिन जो लोगों को आप एंटर नहीं होने दे रहे हो ना, उनसे सोशलाइज नहीं हो रहे हो, उनसे बात नहीं कर रहे हो, प्रॉब्लम अपने ही अंदर आपने रखी हुई है अपनी, डिस्कस करो, बोलो, हल्का फील होता है, अच्छा फील होता है, कुछ ना कुछ गाइडेंस आपको मिलेगी उनके थ्रू। क्योंकि डेफिनेटली अगर एक स्पिरिचुअल पर्सन हो आप और इस चैनल पर हो, तो डेफिनेटली आप अगर आप लोगों से इंटरेक्शन करते हो तो वो आपके सोल ग्रुप से भी हो सकते हैं। तो बहुत ही अपने इंट्यूशन पावर को सोच समझ कर उनका उसका यूटिलाइज करना शुरू कर दो। चलिए अभी टैरोट से कुछ कार्ड्स निकालते हैं और देखते हैं यहाँ से क्या आता है। Wow, Emperor, Aries, Eight of Swords, Gemini, Libra, Aquarius, Page of Swords, Gemini, Libra, Aquarius, King of Pentacles, Taurus, Virgo and Capricorn, Three of Cups, water sign, Cancer, Scorpio and Pisces. Eight of Cups and uh, eight, sorry, Four of Cups and Eight of Pentacles. And High Priestess. Hmm. Bottom of the deck, Knight of Pentacles. Ji guys, तो साइन यहाँ पर फायर साइन नहीं है, यहाँ पर फायर साइन से सिर्फ यहाँ पर एरीज है, लेकिन लियो और सेजिटेरियस भी हो सकते हो क्योंकि मैं ये कलेक्टिव रीडिंग कर रही हूँ, तो ये सभी साइंस के लिए है, ठीक है जी। तो देखिए, आप, आपके अंदर वो सारी, सारे गुण हैं, सारी, आप मतलब आप बहुत ज़्यादा क्रिएटिव पर्सन हैं, आप यूनिक भी हैं, ठीक है, बहुत इंट्यूटिव हैं, लेकिन इतना कुछ, इतना सब कुछ आपके पास होने के बाद फिर भी आप स्टक हैं, आज भी आप स्टक हैं अपनी लाइफ में। अब आप कहाँ, किस सेक्टर में स्टक हैं आप देखिए। मुझे तो लव लाइफ लग रही है क्योंकि आपका वर्क तो ठीक काम कर रहा है, वर्क में कोई इशू नहीं है, आप, आप अपनी लव लाइफ को लेकर स्टक हो, आप अकेले हो अपनी लाइफ में, आपकी कोई केयर करने वाला नहीं है, कोई आपका ध्यान रखने वाला नहीं है, और ज़रूरत भी किसको है। आप अपना ध्यान खुद रखना सीखो, अपनी केयर खुद करना सीखो, आप अकेले भी रहना सीखो, यही चैलेंज है आपके लिए, ठीक है। अगर कोई एक स्पेशल पर्सन नहीं है तो फ्रेंड सर्कल में खुश रहना सीखो, घूमो फिरो, ठीक है, अपनी लाइफ को जियो। अगर आप ऐसे ही स्टक फील करोगे तो फिर कैसे आपकी लाइफ में अच्छी चीज़ें होनी शुरू हो जाएगी। आप खुश रहना सीखो, पॉजिटिव रहना सीखो, अपनी लाइफ में, अपनी लाइफ को वेस्ट मत करो, ठीक है। इतना करो और जब आप इस फ्रीक्वेंसी में रहना शुरू कर दोगे ना तो डेफिनेटली अच्छी चीज़ें, पॉजिटिव चीज़ें आपकी लाइफ में होनी शुरू हो जाएगी। आप यही मिस्टेक कर रहे हो, आप पास्ट को भुला नहीं पा रहे हो, आप अकेले खुश नहीं हो रहे हो। यही चीज़ है, अपने आप से प्यार करना सीखो, खुद से प्यार करो, खुद की कंपनी को एंजॉय करो, तभी जाकर जो पार्टनर आपके लिए बना है ना वो आप तक आ जाएगा। क्योंकि डेफिनेटली ये तभी पॉसिबल होता है जब हम अच्छी फ्रीक्वेंसी में रहना शुरू कर देते हैं। आप, मुझे लग रहा है आप स्टक हो, आप, आप अपना काम अच्छा कर रहे हो, आप बहुत हार्ड वर्किंग भी दिख रहे हो मुझे, लेकिन ये जो लव लाइफ है ना उसको लेकर आप बहुत परेशान हो।
अपने इंट्यूशंस को सुनो गाइस, वो क्या कह रहे हैं आपसे, क्या बता रहे हैं आपको। वो आपको गाइड कर रहे हैं कि आपको किस डायरेक्शन में आगे बढ़ना है, आपके लिए अभी क्या इंपॉर्टेंट है और क्या इंपॉर्टेंट नहीं है, ये भी आपके इंट्यूशंस आपको बता रहे हैं, लेकिन आप सुन नहीं रहे हो। आप ज़्यादा से ज़्यादा टाइम सोशल मीडिया पर बिता रहे हो, लाइक मेरा पार्टनर क्या कर रहा है। अगर आपको, अगर आपका कोई भी पास्ट लवर रहा है या अगर अभी रिसेंटली जिन, जिन्हों के भी साथ आप डील कर रहे हो और वो आपको इम्पोर्टेंस नहीं दे रहे हैं, तो भी आप सोशल मीडिया पर उनकी एक्टिविटीज़ को चेक करते हो, उनको स्टॉक करते हो, अपना टाइम वेस्ट करते हो आप। इस टाइम करियर पर फोकस कर लो और खुद की कंपनी को कैसे, अपने, अपने आप से कैसे प्यार करना है, खुद की कंपनी में खुश रहना कैसे है, ये चीज़ आपके लिए है इस टाइम सीखना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इस चीज़ को सीखो गाइज, इस चीज़ को देखो, I know कि एकदम से नहीं होगा, लेकिन धीरे धीरे सब हो जाता है। टाइम के साथ हर चीज़ पॉसिबल है। अभी आपके ऊपर है, आप, आप क्या करते हो अपनी लाइफ में। चलिए मैं साइकिक Tarot से भी कुछ कार्ड्स निकालूंगी आपके लिए, यहाँ से क्या आता है देख लेते हैं। Wow, triumph number seven, success मिल जाएगी गाइज। आप सक्सेस को लेकर, अबंडेंस को लेकर प्रॉब्लम मत करो। और मेरे को तो लग ही रहा है कि आ, कोई पार्टनर ही आ रहे हैं आपके लाइफ में जिसको लेकर आप बहुत परेशान हो ना, तो यही पार्टनर आ रहे हैं, बहुत स्पीड में आ रहे हैं। लेकिन स्पीड इनकी आप पर भी डिपेंड है कि आप कितनी, कितना फास्ट खुद को इम्प्रूव करते हो और अपनी कंपनी में खुश रहना शुरू कर देते हो, खुद से प्यार करते हो। Number seven, master number, angel number seven हमें बताता है सेल्फ लव और खुद पर भरोसा रखें, कॉन्फिडेंस रखें, हर चीज़ मुमकिन है। मटेरियल हार्वेस्ट, आपके पास भगवान का दिया सब कुछ है, उसको यूटिलाइज करना शुरू कर दो। टेम्पटेशन, जो भी एडिक्शंस आपके हैं, ठीक है, फिर चाहे वो किसी पार्टनर के लिए है आपकी डिज़ायर या किसी भी चीज़ के लिए है, उस पर आपको कंट्रोल करना सीखना होगा। टाइम के साथ खुद को एडजस्ट करना सीखना होगा। मूविंग ऑन, आपको मूव ऑन करना सीखना होगा।
तभी आप अंधेरे में से रोशनी में आएँगे। डिस्कनेक्ट एंड बोर्डम आपको डेफिनेटली देखो, आपको बिल्कुल अपने आप को ना डार्कनेस से बाहर निकालना है। आप जिस तरीके से अपनी लाइफ में बोर हो रहे हो, परेशान हो रहे हो, डिस्कनेक्ट कर रहे हो ना खुद को, यही चीज़ आपको हटानी है। आपको कनेक्ट होना है लोगों से, उनसे बात करनी है, उनके साथ डेफिनेटली उनके साथ बात करके आपको कुछ ना कुछ सोल्यूशन मिलेगा, आपको अच्छा लगेगा। ठीक है, चलिए अभी आपके लिए मैं एडवाइस निकाल लेती हूँ। Be bold and make the first move. Definitely आपको बोल्ड होना होगा और आपको फर्स्ट मूव लेना होगा खुद की लाइफ के लिए। और न्यू रोमांटिक साइकिल बिगिंस। तो रोमांटिक साइकिल तो वैसे ही आपकी <laughs> लाइफ में शुरू होने वाली है, लेकिन ये कैसे होगा पॉसिबल आपकी हीलिंग पर? A win win outcome is forecast. Wow, Libra बहुत स्ट्रांग है यहाँ। Bring love into the situation. अपनी सिचुएशन में प्यार ले आओ, खुद से प्यार करो और अपने आप को इम्पोर्टेंस दो। You are very close to achieving your goal. Definitely आप बहुत क्लोज हैं अपने गोल्स को अचीव करने में। आपको डेफिनेटली एक विन विन आउटकम ही मिलेगा अगर आप ये guidance फॉलो करते हैं, अगर आप अपनी लाइफ में मैनिफेस्ट करते हैं। एक विन विन आउटकम आपको मिलेगा। आप बहुत बहुत क्लोज हो अपने गोल को अचीव करने के लिए। तो ये तो बहुत ही अच्छी बात है। आप में से बहुत सारे लोगों ने जो एक्सेप्ट कर लिया ना चीज़ें और टाइम के साथ एडजस्ट कर लिया है खुद को, सब बहुत अच्छा है। लेकिन जैसे आप डिस्कनेक्ट हो रहे हो, ठीक है, अपनी लाइफ में बोर हो रहे हो, तो आपको थोड़ा इंजॉय करने की ज़रूरत है। अपने आप को इस एनर्जी से बाहर निकालने की ज़रूरत है। आपको हाई फ्रिक्वेंसी में जाने की ज़रूरत है जहाँ पर बहुत खुश होता है एक इंसान, ठीक है। तो ये चीज़ आपको करने की ज़रूरत है। इतना आप करो then बिल्कुल ठीक ट्रैक पर हो आप। और जो लोग ऐसा बिल्कुल ही नहीं कर रहे हैं तो उनको तो डेफिनेटली ये सब चीज़ें करने की ज़रूरत है। चलिए अभी एंजल आंसर्स देख लेते हैं। एंजल क्या कहेंगे आपको? बिग हैप्पी चेंजेस। अब देख लीजिए कार्ड आया है, बिग हैप्पी चेंजेस आएँगे आपकी लाइफ में गाइस, डेफिनेटली आएँगे, खुश हो जाएँगे आप। एंड फॉरगिवनेस। तो अगर आप थोड़ा बर्डन लेकर बैठे हो ना, लोगों ने अगर आपको हर्ट कराया और आप उन्हें माफ़ नहीं कर पा रहे, उन्हें माफ़ कर दो, क्योंकि उनको जो भी पनिशमेंट मिल रही है ना वो आप, आप नहीं दोगे, गॉड देंगे उन्हें। अपने हैंड से उन्हें माफ़ कर दो, क्योंकि माफ़ करने से आपके, आपने जो अपने दिल में बर्डन लिया हुआ है ना वो हट जाएगा।
There's something better definitely बहुत कुछ अच्छा है आपके लिए। एंड मेडिटेशन ब्रिंग आंसर आप मेडिटेशन भी कीजिए। ठीक है? तो गाइस डेफिनेटली आपको अपनी लाइफ में खुश रहना सीखना है अब। यही है आपके लिए मेन चीज़ जो आपको करनी है। ठीक है? तो गाइज़ ये है आपकी रीडिंग आई होप कि आपके साथ रेजोनेट हुई हो, आपको पसंद आई हो। अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट हुई है तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताना। चैनल पर अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना। अभी के लिए बस इतना ही गाइज़ बाय टेक केयर।